नमस्कार दोस्तो अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी और दिल दहला देने वाली तता मानवता को सरमसार कर देने वाली खबर सामने आई है दोस्तो आपको बता दे यहाँ पर एक युगती से लगतार 6 महीने तक गैंग रेप किया जाता है और दोस्तो यह जो गैंग रेप है वो किलिने के संचालक समेत अन्य पर दोस्तो इसका मामला दर्ज कर लिया गया है दोस्तो घटना है राजस्थान की टौक जिले की टौक में लड़की को धमका कर 6 महीने से गैंग रेप का मामला सामने आया है लड़की के गरववती होने पर परिवार को इस बात का पता चला इसके बाद बुद्धवार को लड़की ने अपनी परिवार के साथ कोतवाली थानी में मामला दर्ज कराया है आरोपी किलिनिक में काम करता था पुलिस ने आरोपी के खिलाप मामला दर्जकर पीडिता का मेडिकल परिक्षन शुरू कर दिया है एसपी सुभास्चंद मिसरा ने बताया है कि 21 वर्षे पीडिता ने रिपोर्ट में कहा है कि वहें दिसम्बर 2021 में खराब स्वास्ते के चलते दवा लेने किलिक पर गई थी जहां समीर और उसके भाई सालिक ने उसे दवाई दी लेकिन दो दिन बाद भी उसकी तवियत में सुधार नहीं हुआ इसलिए वहें दोबारा किलिक गई थी जहां सालिक ने इंजेक्शन लगाया इसके बाद वहें बेयोस हो गई वहें करीब डेड़ गंटे तक किलिक में ही रही उस दोरान सालिक ने रेप किया और असलील वीडियो किलिक भी बनाई होस में आने के बाद आरोपी ने ये कहते हुए नींद का इंजेक्शन लगा दिया था कि वहें ठीक हो जाएगी 28 दिस्तंबर को जब वहें दोबारा किलिक गई तो आरोपी ने दूसरा इंजेक्शन मागा और दोबारा लगा दिया इस दोरान आरोपी ने होस कोने से पहले उसके साथ दुसकरम करने का प्रियास किया इसका वरोध करने पर केलिक संचालक वे उसके भाई ने वीडियो दिखा कर बदनाम करने की दमकी देते हुए उसे पकड़ लिया और दोस्करम किया पीडिता ने बताया कि इसकी बाद वहे उसे बिलेक मेल करने के बाद नसीला पदात खिला कर कई बार दोस्करम करता रहा है इसमें उनके भाई ने भी मदद की है दो दिन पहले जब पीडिता की तब्यत बिगडी तो उसकी मोसी ने उसे अस्पताल दिखाया तो पता चला की वह तो गरववती है दोस्तो जब डॉक्टर ही इस प्रकार की करत्ते करेंगे तो आखिरकार मरे जाएं तो जाएं कहाँ दोस्तो हर अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी आप अभी ही चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना तता हमारे वीडियो आप कहां से देख रहे हैं कॉमेंट बॉक्स में हमें अब इससे बताएं धन्यवाद